हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम मुकेश और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल technical kona में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं मोटोरोला के G71 phone के बारे में। दोस्तों ये फ़ोन आज लॉन्च हो गया है और ये 19 जनवरी से स्टार्ट हो जाएगा फ्लिपकार्ट पे बिक्री के लिए। तो दोस्तों बहुत सारे लोगों के मन में सवाल होगा कि ये फ़ोन हमें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, कैसा इसका प्रोसेसर है। ये प्रोसेसर जो है वो नया प्रोसेसर है, स्नैपड्रैगन का 690 प्रोसेसर है। तो ये फ़ोन हमें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, या ख़रीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए, बस इसी के बारे में आज मैं बताऊंगा, पूरी तरह से बताऊंगा, अच्छे से समझाऊंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर देना और शेयर कर देना। और दोस्तों नोटिफिकेशन जरूर दबाना, क्योंकि नोटिफिकेशन दबाने से क्या होगा कि आपको इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सकेगी सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों G71 के बारे में बात करें तो सबसे पहले इसके डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं। दोस्तों दोस्तों इसमें आपको डिस्प्ले मिल जाता है 6.4 इंच का एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता है, 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है और 700 का पीक ब्राइटनेस इसमें मिल जाता है। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा 700 का जो ब्राइटनेस होता है वो आपको आउटडोर में भी कोई प्रॉब्लम नहीं देगा, आप अच्छे से मतलब आप विजिबिलिटी सही रहेगी बाहर भी। अब इसके डिस्प्ले की प्रोटेक्शन की बात करें दोस्तों तो इसमें आपको कोई प्रोटेक्शन नहीं मिलता है, क्योंकि कंपनी ने यहाँ पे मेंशन ही नहीं किया है कि इसमें कौन सा प्रोटेक्शन मिलता है। और मैंने बहुत सारा रिसर्च भी किया इसके रिगार्डिंग, पर मुझे अभी तक इसका कोई प्रोटेक्शन के बारे में पता नहीं चला है, तो इसमें प्रोटेक्शन नहीं मिलता है। अगर इसके बॉडी की बात करें ना दोस्तों तो इसको बैक भी आपको मिलता है, पॉलीकार्बोनेट बैक मिल जाता है और फ्रेम भी मिलता है, पॉलीकार्बोनेट का फ्रेम मिल जाता है। दोस्तों इसमें जो कैमरा मिलता है फ्रंट में, तो इसको मोटोरोला ने नाम दिया है सेंटर पंच होल, ऐसा कुछ नाम दिया है फ्रेंड्स। अब सो फ्रेंड्स बात करते हैं इसके प्रोसेसर की, तो इस फोन में आपको मिल जाता है स्नैपड्रैगन का 695 प्रोसेसर। फ्रेंड्स ये प्रोसेसर नया है और Motorola G71 के साथ आने वाला पहला फोन होगा जो इस प्रोसेसर के साथ आता है। सो दोस्तों इस प्रोसेसर के बारे में बात करें तो ये प्रोसेसर 750G और 765 प्रोसेसर से भी अच्छा प्रोसेसर है। पर अगर इसका जो परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो इसमें आपको मिल जाता है कोर्टेक्स का A78 processor और इसमें जो आपको जीपीयू मिलता है वो मिल जाता है एड्रीनो का 609 जीपीयू मिल जाता है। दोस्तों ये प्रोसेसर जो है वो 6 नैनोमीटर पे बेस्ड है फ्रेंड्स और 2.2 गीगाहर्ट्ज का इसका क्लॉक स्पीड है। तो प्रोसेसर बहुत ही अच्छा है, आप इसको डायमेंसिटी के 900 से कंपेयर कर सकते हो, मतलब उसके मुकाबले का ये प्रोसेसर है। अब बात करते हैं दोस्तों इस प्रोसेसर में आपको मतलब इस फोन में आपको बैंड्स कितना मिल जाता है 5G। तो दोस्तों आप बिलीव नहीं करोगे, इस फोन में आपको मिलता है 13 बैंड्स, 13 बैंड्स मिल जाता है दोस्तों। अब इस फोन के रोम एंड स्टोरेज की बात करें रैम की, तो इसमें आपको मिल जाता है ये एक ही रैम और स्टोरेज वेरिएंट के साथ आता है, six G B RAM one twenty eight G B storage के साथ आता है। बात करें दोस्तों कि इसमें मतलब कैमरा क्या मिलता है दोस्तों, तो इसमें आपको मिल जाता है रियर में आपको मिल जाता है 15 मेगापिक्सल का कैमरा, इसमें ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है, जो मेन कैमरा जो है वो 15 मेगापिक्सल का है। और आपको एक अल्ट्रा वाइड मिल जाता है 8 मेगापिक्सल का, उसी में आपको डेप्थ सेंसर भी मिल जाता है दोस्तों, और दो मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा मिल जाता है। मैं हमेशा से बोलता हूँ कि दो मेगापिक्सल का देने का जरूरत ही नहीं है किसी भी कंपनी को, वो बेमतलब का मतलब मार्केटिंग के लिए दे देते हैं कि हाँ मैंने तीन मेगा तीन कैमरा दे दिया। पहले तो लोग चार चार देते थे, पर अब कंपनियां मतलब तीन देने लगी है। अब बात करें इसमें फ्रंट कैमरे की, तो इसमें मिल जाता है आपको सिक्सटीन मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है दोस्तों। कैमरा जैसा रहता है हर फोन में इस रेंज में बस वैसा ही है, मतलब उतना कुछ खास नहीं है। तो दोस्तों अब मैं बात करता हूं कि इस फोन को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों इस फोन को आप ले सकते हो क्योंकि इसका प्राइस है उन्नीस हजार रुपया, और उन्नीस हजार रुपया में आपको मिल जाता है 5g phone. और 5g phone मिलता है तो जब 5g आएगा तो ये आप फ्यूचर प्रूफ इसको फोन बोल सकते हो, क्योंकि जब आप 5g आएगा तो तेरह बैंड दिए गए हैं, तो मतलब एकदम से अच्छा सपोर्ट करेगा आपका 5G, बहुत अच्छे से वर्क करेगा इसमें। और इसमें एक और चीज दी हुई है थ्री सी ए, इसमें आपको तीन कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट मिलता है, मतलब ये तीन बैंड्स को कंबाइन करके बहुत अच्छा आपका अनुभव देगा, इंटरनेट स्पीड बढ़ा देगा। और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो इसमें अच्छी दी गई है दोस्तों। इसमें आपको 3.5 mm का हेडफोन जैक दिया गया है एंड आपको इसमें सेकेंडरी नॉइज कैंसिलेशन माइक दिया गया है, टाइप सी दिया गया हुआ है। और इसमें बैटरी की बात करें दोस्तों तो इसमें आपको मिल जाता है फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी। और इस, इस बार आप मोटोरोला ने क्या किया है कि इसमें थर्टीन थ्री वाट का फास्ट चार्जर दिया है, तो ये आपका एक घंटे में फुल चार्ज कर देगा दोस्तों। तो ये आप आंख बंद करके आराम से ये फोन ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है फोन लेने में। अगर आपका रेंज है उन्नीस हजार रुपया तो आराम से ये फोन ले सकते हो, क्योंकि मोटोरोला के बारे में आपको पता होगा कि ये कितना क्लीन एक्सपीरियंस देता है, स्टॉक एंड्रॉइड के नियर रहता है, ये बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देगा, आप ले सकते हो ये फोन। तो दोस्तों ऐसे ही वीडियो पाने के लिए प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर आज आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर कर ही लेना, मैं फिर से बोल रहा हूँ सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि हमें मोटिवेशन मिलेगा। लाइक जरूर कर देना क्योंकि और ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा हमें। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।